Hello everyone, welcome to Anurag Yt edit. ये वीडियो ctet exam के लिए है। इसमें हम evs को कवर करेंगे। इससे पहले वीडियो में हमने जो जानवर topic है, इस जानवर से संबंधित जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सभी topic को कवर करवा चुके हैं। यदि ये वीडियो नहीं देखा तो आप चैनल में जाके देख सकते हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे जंतु अर्थात एनिमल्स। प्रारंभिक स्तर पर जीवों का वर्गीकरण कीड़े, पक्षियों, रेंगने वाले व स्तनधारी के रूप में किया गया। सामूहिक रूप से इन्हें जानवर कहते हैं। कीड़े, पक्षी और रेंगने वाले और स्तनधारी के समूह जो होते हैं, इन सबको हम क्या कहते हैं जी, ये सभी जानवर के कैटेगरी में आते हैं। सबसे पहला है हमारा कौवा। कौवा के बारे में जो एनसीईआरटी के बुक में दिए हुए हैं पॉइंट्स, उन सबको देखते हैं। ये अपना घोंसला पेड़ की सबसे ऊंची डाल पे बनाता है। ये कौवा की इमेज आप देख सकते हैं। ये कौवा जो होता है ये अपना घोंसला जो है पेड़ के सबसे ऊंची डाल पे बनाता है। साथ में कौवे के घोंसले में लोहे के तार व टहनियाँ होती हैं। कौवा जो ये घोंसला आप देख सकते हैं, ये घोंसले जो बनाता है इसमें पेड़ों के टहनियाँ व तारों का ये प्रयोग करता है। नेक्स्ट है कौवे के घोंसले में कोयल अंडे देती है। जो कोयल होती है ये अपने अंडे कौवे के घोंसले में देती है और कौवा ही इनकी देखरेख करता है। और जब ये अंडे फूटते हैं और बच्चे इनसे निकलते हैं तब कौवा जान पाता है कि ये कोयल के बच्चे हैं। नेक्स्ट है Indian robin bird. Indian robin bird को हम कलचिड़ी के नाम से भी जानते हैं। कलचिड़ी की ये आप इमेज देख सकते हैं। ये पत्थरों के बीच मुलायम घोंसला बनाती है। ये पत्थरों के बीच देख सकते हैं आप, इस प्रकार से ये घोंसला बनाए हुए। ये घोंसले में टहनी, जड़ें, ऊन, बाल व रुई आदि का प्रयोग करती है। टहनी, जड़ें, ऊन, बाल और रुई की मदद से ये पत्थरों के बीच जो कलचिड़ी होती है ये मुलायम घोंसला बनाती है। नेक्स्ट है दर्जिन चिड़िया। दर्जिन चिड़िया की आप ये इमेज देख सकते हैं। ये अपनी नुकीली चोंच से पत्तों में छेद छेद करके और उन्हें सी कर घोंसला बनाती है। आपने पेड़ों पे इस प्रकार के ये घोंसले देखे होंगे कि जो पत्ते ये होते हैं, पत्तों को ये क्या करती है, आपस में इस प्रकार से सिल लेती है और या इन्हीं पत्तों को सिल सिल के मदद से अपना ये घोंसला बनाती है। ये आप इमेज में देख सकते हैं। ये हो गया दर्जिन चिड़िया के बारे में। बीवर पक्षी। बीवर पक्षी की आप ये इमेज देख सकते हैं। बीवर पक्षी में जो नर होता है वही घोंसला बनाता है और मादा उसी से उसको चुनती है। जो बीवर पक्षी होता है, बीवर पक्षी में नर और मादा होती हैं तथा जो नर होते हैं, नर बीवर पक्षी ये घोंसला बनाते हैं और मादा जो बीवर पक्षी होते हैं वो घोंसले को चुनती हैं और जिनका घोंसला पसंद आता है वो उसको चुन लेती हैं और उसी में रहती हैं। जो बीवर पक्षी होते हैं ये इस प्रकार से कुछ घोंसले बनाती हैं। आपने पेड़ों पे देखा होगा, ज़्यादातर कांटेदार पेड़ों पे ये इस प्रकार के घोंसले बनाए होती हैं।
नेक्स्ट है फाख्ता पक्षी। फाख्ता पक्षी की आप ये इमेज देख सकते हैं। ये कैक्टस के कांटों के बीच या फिर मेहंदी के मेड़ में अपना घोंसला बनाती है। जो ये फाख्ता पक्षी होता है, ये ये देख सकते हैं, ये कैक्टस के कांटों के बीच और मेहंदी के जो मेड़ होती है उनके बीच ये अपना घोंसला बनाती है। ये देख सकते हैं, इस प्रकार से ये कैक्टस में अपना घोंसला बनाती है और ये कैक्टस यहाँ पे होते हैं उनके मध्य अपना घोंसला बनाती है, क्योंकि कैक्टस में बहुत सारे कांटे होते हैं जिनसे इनका घोंसला सुरक्षित रहता है। गौरैया और कबूतर पक्षी, ये गौरैया की आप इमेज देख सकते हैं। गौरैया चिड़िया पहले सबके घरों में आया जाया करती थी, किंतु वर्तमान समय में गौरैया चिड़िया जो है बहुत कम देखने को मिलती हैं। गौरैया आमतौर पर घर के आसपास घोंसला बनाती है। जो गौर पक्षी होगी ये आपके घर के ही आसपास या घर के अंदर कहीं ना कहीं ये घोंसला बनाती है। और जो कबूतर होता है, कबूतर पुराने मकान या खंडरों में अपना घोंसला बनाता है। जो घर बहुत समय से बंद रहते हैं या फिर खंडर हो जाते हैं, उनमें जो है कबूतर इस प्रकार से अपना घोंसला बनाता है। और जो जो गौरैया पक्षी होती है, ये अलमारी के पीछे, छत पे या आईने के पीछे अपना घोंसला बनाती है। बसंत गौरी पक्षी। बसंत गौरी पक्षी पेड़ के तनों में गहरा छेद बनाकर अंडे देती है। ये आप देख सकते हैं, ये बसंत गौरी पक्षी है। ये इस प्रकार से पेड़ जो होते हैं इस प्रकार से उसमें छेद करती है और फिर उसके अंदर ये देखिए घोंसला बनाती है और वहीं पे अंडे देती है। नेक्स्ट है शक्कर खोरा पक्षी। शक्कर खोरा पक्षी ये पेड़ या झाड़ी के डाली पर लटकता घोंसला बनाते हैं। इसमें ये रुई, सूखे पत्ते व कपड़ों के चीथड़े होते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये शक्कर खोरा पक्षी है। ये पेड़ों पे इस प्रकार से कुछ लटकते हुए घोंसले बनाते हैं। कांटेदार जो पेड़ होते हैं उसमें ये इस प्रकार से बहुत सारे घोंसले इस प्रकार से लटकते हुए बनाते हैं तथा घोंसले में ये रुई, सूखे पत्ते व कपड़ों का प्रयोग करते हैं। उल्लू पक्षी। उल्लू पक्षी की आप उल्लू की ये इमेज देख सकते हैं। ये रातचर प्राणी होता है, अर्थात उल्लू जो होता है इसको रात में अधिक दिखाई देता है तथा दिन में बहुत ही हल्का या फिर नामात्र दिखाई देता है। उल्लू की विशेषता होती है कि ये अपनी गर्दन जो होता है थ्री अपनी गर्दन पीछे तक अर्थात 360 डिग्री इस प्रकार से पूरी तरह से घुमा सकता है। ये उल्लू की विशेषता होती है। नेक्स्ट है मैना पक्षी। ये मैना पक्षी की आप इमेज देख सकते हैं। रेगिस्तान में मैना चिड़िया पाई जाती है। मैना अपनी गर्दन को झटके से पीछे कर लेती है। एग्जाम पे एग्जाम में कई बार ये पूछा जा चुका है कि कौन सा पक्षी है जो गर्दन को झटके से पीछे करती है, तो वो मैना पक्षी होता है जो अपनी गर्दन को झटके के साथ पीछे करती है। बगुला पक्षी। बगुला भैंस पर बैठकर उसके कीटों को खाता है। ये बगुला पक्षी हो गया। बगुला पक्षी जो होता है ये भैंस के जो पीठ होती है इस पे बैठ जाता है और उसके जो उसके पीठ पे लगे होते कीड़े होते हैं उनको ये खाता है। भैंस को कीड़ों से इससे छुटकारा मिल जाता है और बगुले को भोजन मिल जाता है।
जब बगुला भैंस के पीठ पर बैठता है तो भैंस को भी, भैंस के जो शरीर में कीड़े होते हैं उनसे इनको छुटकारा मिल जाता है तथा जो बगुला होता है इसको अपना भोजन प्राप्त में होता है। नेक्स्ट है चील, बाज और गिद्ध। चील, बाज और गिद्ध हमसे चार गुना अधिक दूर तक देख सकते हैं। ये देख सकते हैं, ये गिद्ध की इमेज है, ये बाज की इमेज है और ये चील की इमेज है। ये जो चील, बाज और गिद्ध होते हैं ये मनुष्य से चार गुना अधिक दूर तक देख सकते हैं। चील की पूंछ खांचे वाली होती है। ये आप देख सकते हैं चील की, ये चील की जो पूंछ होती है ये खांचेदार इस प्रकार से बनी होती है। नेक्स्ट है, गिद्ध मरे हुए जानवरों को खाकर जगह साफ कर देता है और आकाश में ऊंचाई पर उड़ता है। ये जो गिद्ध होता है ये मरे हुए जानवरों को खाता है और उस स्थान को साफ कर देता है। जमीन पर पड़ी हुई कोई चीज किसी चील को एक से दो किलोमीटर की दूरी से दिखाई पड़ जाती है। ये जो चील होता है इसको बहुत ही दूरी से कोई वस्तु अगर जमीन में पड़ी हुई है या कीड़े कोई हैं तो उन्हें वो दूर से देख लेता है और उनका शिकार करता है। pakshiyo ke bare me कुछ विशेषताएं हैं। पक्षी केवल अंडे देने के लिए घोंसला बनाता है। जब अंडों से बच्चे निकल जाते हैं तो वो घोंसला छोड़कर उड़ जाते हैं। घोंसला छोड़कर पक्षी अलग-अलग जगह चले जाते हैं, पेड़ों पर, जमीन पर और पानी में। अर्थात जो पक्षी होते हैं ये घोंसला तभी बनाते हैं जब उनको अंडे देने होते हैं, और जैसे ही अंडों से बच्चे निकल जाते हैं तो ये जो पक्षी होते हैं ये घोंसला को क्या करते हैं, छोड़ देते हैं और घोंसला को छेड़, छोड़कर ये पक्षी अलग-अलग स्थानों में चले जाते हैं। विशेषता है, अधिकतर पक्षियों की आंखें उनके सिर, सिर के दोनों तरफ होती हैं। पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों को एक साथ देख लेते हैं, अर्थात उसी उन पर नज़र डाल लेते हैं। जब अलग-अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तो उनका देखने का दायरा बढ़ता है और जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तो इनकी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर होती हैं। जो ये पक्षी होते हैं, पक्षी अपने दोनों आंखों का प्रयोग एक, एक बार में ये दो वस्तुओं को देख सकते हैं। एक बार अगर कोई वस्तु इधर है और दो इधर है तो ये एक ही बार में इसको भी देख सकते हैं। और जब ये दोनों अपनी पुतलियों को एक साथ करते हैं तो ये इनका जो देखने का दायरा होता है ये क्या होता है, बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, ज़्यादातर पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, वे अपनी गर्दन घुमाकर ही आसपास देखते हैं। जो ये पक्षी होते हैं, बहुत से पक्षी देखा होगा आपने कि इनकी आंखें जो पुतलियां होती हैं ये क्या होती हैं, घूम नहीं सकती, तो इन्हों ये देखने के लिए अपनी पूरी गर्दन ही घुमाते हैं। पक्षियों के पंख उन्हें उड़ने में मदद करते हैं और उन्हें गर्माहट भी देते हैं। उनके नए पंख आते रहते हैं और पुराने झड़ते रहते हैं। जो पंछियों के पंख होते हैं ये उड़ने में तो मदद करते हैं, साथ में जो पक्षियों को क्या कहते हैं, गर्माहट प्रदान करते हैं। इनके जो पुराने पंख होते हैं ये नीचे गिर जाते हैं और नए पंख आ जाते हैं।
कुछ पक्षी अलग अलग खतरों के लिए अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं, जैसे उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए एक तरह की आवाज़ और ज़मीन पर चलकर आने वालों के लिए दूसरी तरह की आवाज़। नेक्स्ट पॉइंट है, पक्षियों के कान दिखते नहीं हैं, लेकिन इनके सिर के दोनों तरफ छोटे छोटे छेद होते हैं जो पंखों से ढके रहते हैं। पक्षी इन्हीं की मदद से सुनते हैं। जो ये पक्षी होते हैं, इनके जो कान होते हैं मनुष्यों की तरह बाहर दिखाई नहीं देते, किंतु इनके का जो सिर होते हैं इनमें छोटे छोटे इस, इस प्रकार से छिद्र होते हैं जिनके मदद से ये सुन, सुनते हैं और इनके जो कान होते हैं ये पंखों की मदद से ढके रहते हैं। पक्षियों की चोंच की विशेषताएं। बहुत से पक्षी की जो चोंच होती हैं वो उनकी अलग-अलग विशेषताएं होती हैं। पहला है बाज, चील और गिद्ध जैसे मांसाहारी पक्षियों की चोंच छोटी और हुक की तरह मुड़ी होती है। ये जो मांसाहारी पक्षी होते हैं जैसे बाज, चील, गिद्ध हो गया, ये आप देख सकते हैं इनकी जो चोंच होती है ये छोटी होती है तथा ये देख सकते हैं हुक के तरीके मुड़ी होती है। ये आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं इनकी चोंचें देखिए छोटी हैं तथा ये हुक के तरीके इस प्रकार से मुड़ी हुई हैं जिनसे इन्हें चीड़ फाड़ करने में आसानी रहती है। नेक्स्ट पॉइंट है, तोते की घुमावदार चोंच होती है जो फल को कुतरने में मदद करती है। नेक्स्ट है, कबूतर, गौरैया आदि में चोंच छोटी, चौड़ी और मजबूत होती है। ऐसी चोंच अनाज के दानों को तोड़ने में सक्षम होती है। ये आप देख सकते हैं ये गौरैया के चोंच है जो कि छोटी और चौड़ी तथा ये मजबूत चोंच होती है जो कि अनाज के दाने आसानी से तोड़ सकते हैं। नेक्स्ट है, मिट्टी कीचड़ से कीड़े या अन्य छोटे छोटे जीवों को पकड़ने वाले पक्षियों की चोंच लंबी, पतली, नुकीली और मुड़ी हुई होती है। जैसे बगुला हो गया या सारस हो गए, इनके जो पक्षी जो होते हैं जो पानी के पानी में या कीचड़ में अपना शिकार करते हैं, उनकी जो चोंच होती हैं ये लंबी देखिए होती हैं तथा पतली और मुड़ी हुई होती हैं। ये कुछ इस प्रकार से। मछली पकड़ने वाली चिड़िया जैसे सारस, बगुला आदि की चोंच लंबी, पतली और सुई जैसी होती हैं। ये देख सकते हैं ये जो मछलियाँ पकड़ते हैं या पानी में अपना शिकार करते हैं, इनकी चोंचें जो होती हैं ये पतली, मुड़ी हुई और तथा नोकदार होती हैं। नेक्स्ट है, कुछ पक्षियों की चोंच में निस्पंदन प्रणाली होती है, अर्थात छानने की प्रणाली होती है। इन पंछियों के उदाहरण है हंस, फ्लेमिंगो, बतख। ऐसे पक्षी पानी के आसपास रहते हैं तथा अपना भोजन चोंच में लेने के बाद अन्य पदार्थ जैसे कीचड़ आदि को अलग कर लेते हैं, अर्थात उसे छान लेते हैं। ये आप देख सकते हैं ये हंस है। हंस के पास ये क्षमता होती है कि ये जो भी चीज़ पानी से उठाता है तो उसमें सिर्फ अपना शिकार जो होता है अर्थात कीड़े होते हैं उन्हीं को केवल खाता है और बाकी जो चीज़ें अर्थात गंदगी होती है उसे ये छान कर बाहर कर देती हैं। ऐसी ही विशेषताएं फ्लेमिंगो, बतख में भी पाई जाती हैं। इनकी चोंचें कुछ इस प्रकार से होती हैं जिससे ये वस्तुओं को छान लेते हैं।
पंछियों के पंजे, पानी में तैरने वाले पंछियों के पंजे जो होते हैं झिल्लीदार होते हैं। ये आप बतख के इमेज देख सकते हैं। इनके जो पैर होते हैं ये इस प्रकार से कुछ झिल्लीदार होते हैं, जिनकी मदद से इन्हें तैरने में आसानी मिलती है। जिन पंजों में आगे की तरफ फैली हुई तीन अंगुलियां और पीछे एक अंगुली होती है, ऐसे पंजे टहनियों पर बैठने में मदद करते हैं। ये आप गौरैया की इमेज देख सकते हैं, इसके आप पंजे देख सकते हैं। इसके पंजे जो होते हैं आगे की तरफ तीन कुछ इस प्रकार से तीन अंगुलियां जो होती हैं फैली हुई और पीछे एक अंगुली इस प्रकार से होती है। ये जो इसके पैर होते हैं इस प्रकार से बने होते हैं। ऐसे जो पक्षी होते हैं इन्हें टहनियों में या अन्य वस्तुओं को पकड़ने में मदद मिलती है। आगे की ओर फैला पंजा नरम सतह पर चलने को मदद करता है, जैसे ह्यूरोन हो गया। नेक्स्ट है, जिन पक्षियों के टांगे और पैरों की अंगुलियां लंबी होती हैं वे पक्षी पानी के किनारे वाली सतह पर आसानी से चल फिर लेते हैं और पानी में जाकर मछलियों का शिकार आसानी से कर लेते हैं, जैसे क्रेन, सारस, बगुला। ये आप देख सकते हैं, ये सारस की इमेज है। इनकी जो होती हैं, इनके जो पैर जो होते हैं ये इस प्रकार से लंबे होते हैं। लंबे होने के कारण ये पानी में जो है आसानी से चल सकते हैं और अपना शिकार कर सकते हैं। ये बगुला के आप पैर पंजे जो है देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, ऐसा मजबूत पंजा जो थोड़ा मुड़ा हुआ और तेज नाखूनों वाला होता है, शिकार को पकड़ने में मदद करता है, जैसे चील, गिद्धा और उल्लू के पैर। ये आप बाज की इमेज देख सकते हैं। इसके जो ये पंजे हैं ये कैसे होते हैं, मुड़े हुए व तेज नाखूनों वाले होते हैं, तो इन्हें शिकार पकड़ने में बहुत ही आसानी रहती है। अब हम देखेंगे पक्षी और जानवरों के कुछ और विशेषताएं हैं। साथ में यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करना, लाइक करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट वीडियो चैनल में जल्दी आ जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, पक्षियों के पंख उड़ने, सर्दी गर्मी से बचने हेतु रूपांतरित होते हैं। नेक्स्ट है, पक्षियों की चोंच में दांत नहीं होते। जो पक्षियों की चोंच होती हैं इसमें दांत नहीं पाए जाते। नेक्स्ट है, पक्षियों में मूत्राशय नहीं होता। ये प्रवास पर जाते हैं, ये समतापी प्राणी होते हैं। जो पक्षी होते हैं इनमें मूत्राशय नहीं होता, ये सिर्फ सिर्फ अपना मल निकालते हैं तथा मूत्राशय नहीं निकालते। नेक्स्ट है, पक्षियों के हृदय में चार कोष्ठ होते हैं। जो पक्षी होते हैं इनका हृदय जो होता है चार कोष्ठी होता है। नेक्स्ट है, गौरैया, फाख्ता, शक्कर खोड़ा, ये जो पक्षी तीनों पक्षी होते हैं ये हमेशा जोड़े में रहते हैं, ये अपना घोंसला स्वयं बनाते हैं। नेक्स्ट है, एमू, कीवी, पेंगुइन, रिया एवं शुतुरमुर्ग, ये जो पक्षी होते हैं ये उड़ नहीं सकते। नेक्स्ट है, पक्षी केवल अंडे देने के लिए घोंसला बनाते हैं और ज़्यादातर पक्षी जो होते हैं अप्रैल महीने में अंडे देते हैं। तो ध्यान रखना कि जो एमू, कीवी, पेंगुइन, रिया एवं शुतुरमुर्ग ये पक्षी होते हैं ये उड़ नहीं सकते। साथ में गौरैया, फाख्ता और शक्कर जो पक्षी होते हैं ये हमेशा जोड़े में रहते हैं। पक्षियों की हड्डी खोखली होती है, उनमें हवा भरी हुई होती है। नेक्स्ट है, पक्षी एक ही समय में दो आंखों से दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल सकते हैं।
पक्षी की जो आंखें होती हैं ये अपनी आंखों के मदद से एक बार में दो वस्तुओं को आसानी से देख सकते हैं। नेक्स्ट है, पक्षी देखने हेतु अपनी गर्दन को ज़्यादा घुमाते हैं क्योंकि उनकी आंखों की पुतलियां जो होती हैं घूम नहीं सकती। नेक्स्ट है, चील, बाज व गिद्ध हमसे चार गुना ज़्यादा दूर तक देख सकते हैं। नेक्स्ट है, रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को सफ़ेद व काली ही देखते हैं। जो जानवर रात में जागते हैं वो हर चीज़ को सफ़ेद और काली ही देखते हैं। और इसी के साथ ये आज का जो पक्षी topic है ये topic खत्म होता है। इससे पहले हमने जानवर और साथ में evs को जो Theme है, उप Theme, ये topic हम कंप्लीट करवा चुके हैं। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट video में। नेक्स्ट topic हमारा रहेगा पौधे। जय हिंद।